हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग बात करेंगे Financial Reporting framework के बारे में, यानी कि एफआरएफ के बारे में। ये वो टॉपिक है जो परेशान करते हैं सभी स्टूडेंट को, या फिर वो सीए इंटरमीडिएट का स्टूडेंट, साथ ही साथ जो हो सीए फाइनल का स्टूडेंट, तो सभी को ये परेशान करते हैं। तो आज हम लोग इस मुद्दे पे गहन चर्चा करेंगे, जिससे हम लोग अच्छे तरीके से समझ, अच्छा ये होता है, एक्चुअली में ये होता है, हाँ ऐसे है, सारा चीज़ हम लोग के एकदम से माइंड में क्लिक कर जाना ये वीडियो देखने के बाद। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपको कंसेप्चुअल नॉलेज देने के साथ साथ मैं कोशिश करूंगा कि आपके इस पॉइंट्स को लर्न भी कर पाए इसी वीडियो में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, Financial Reporting framework होता क्या है। तो Financial Reporting framework वो framework है जो मैनेजमेंट, जिसका यूज मैनेजमेंट करके, मैनेजमेंट उसका यूज करती है क्या करने में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रिपेयर करने में। मैं एक बार फिर बोलता हूं, Financial Reporting framework वो framework है जिसका मैनेजमेंट यूज करती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रिपेयर करने में, या फिर बोल सकते हैं प्रेजेंट करने में। ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी कि आप लोग जानते ही हैं balance sheet, PL, cash flow statement, साथ ही साथ हम लोग नोट्स टू अकाउंट को क्या बोलते हैं, financial statement. Financial reporting framework FRF जो है वो दो टाइप के होते हैं। कौन कौन सा पहला टाइप होता है, एक होता है Fair Presentation Framework और दूसरा होता है compliance framework. हम पहले इसका आपको आइडिया दे रहे हैं, उसके बाद हम लोग चलेंगे नोट्स पे और नोट्स में वर्डिंग देखेंगे क्या लिखा गया है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Fair Presentation Framework के बारे में। तो Fair Presentation Framework एक्चुअली क्या है, Fair Presentation Framework दो एक्नॉलेजमेंट देता है जो कि compliance framework नहीं देता है। क्या, कौन सा एक्नॉलेजमेंट देता है Fair Presentation Framework? तो Fair Presentation Framework ये बताता है, मैनेजमेंट को ऐसा लगता है कि मैनेजमेंट को फेयर प्रेजेंटेशन लगता है कि ये framework का यूज करा है, लेकिन हम लोगों को अभी तक वो Fair Presentation प्राप्त नहीं हुआ है। तो आप क्या कर सकते हो, वो सारे डिस्क्लोजर्स दे सकते हो कि Fair Presentation Framework में जो नहीं लिखा है, ये आपको दो क्या देता है, छूट देता है। हम बोल सकते हैं कि Fair Presentation Framework आपको दो छूट देता है कि आप दो काम कर सकते हो। कौन कौन सा है, पहला आप वो डिस्क्लोजर्स दे सकते हो जो कि इसमें लिखा नहीं गया है, फिर भी वो आप दे सकते हो अगर आपको लगता है कि Fair Presentation प्राप्त करना है तो। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है कि Fair Presentation अभी भी मैं नहीं अचीव कर पाया हूं इस framework को यूज करने के बाद भी, तो आपको क्या करना है, आप इसके रिक्वायरमेंट, जो जो रिक्वायरमेंट आपको लग रहा है कि मैनेजमेंट के ऊपर नहीं नहीं ये रिक्वायरमेंट ठीक नहीं है, इसको ऐसा रहता तो ज़्यादा सही रहता, तो आप वो रिक्वायरमेंट पे भी जा सकते हो। अपने हिसाब से आप क्या कर सकते हो, वो रिक्वायरमेंट की तरफ भी बढ़ सकते हो।
जबकि compliance framework में ऐसा कुछ नहीं बोला गया। Compliance framework में ऐसा बोला गया कि आपको स्ट्रिक्टली जो लिखा गया है compliance framework में, जिस तरीके से बोला गया आपको उसी को फॉलो करना है। आपको अपने मन से ये एक्नॉलेजमेंट्स जो दिया गया था Fair Presentation Framework में, उसको यूज यहाँ पे नहीं करना है। Compliance framework में स्ट्रिक्टली आपको वही फॉलो करना है जो कि compliance framework में लिखा गया है। जो कि Fair Presentation Framework में आप क्या कर सकते हो, सारे डिस्क्लोजर्स भी दे सकते हो अपने मन से, साथ ही साथ आप रिक्वायरमेंट से भी डिपार्ट कर सकते हो। तो अगर हम लोग बात करें Fair Presentation Framework होता क्या है, तो Fair Presentation Framework जो कि हम लोग के एएस है, या फिर हम लोग के शेड्यूल 3 है, या फिर हम लोग बात करें हम लोग का इंड एस है, सभी क्या है Fair Presentation Framework में आते हैं। तो compliance framework में क्या आता है, तो compliance framework में हम लोग का आता है क्या, compliance framework में आता है जैसे कि किसी ऑर्गेनाइजेशन को बनाना है क्या अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बैंक, खासकर बैंकिंग कंपनीज की बात करूंगा या फिर बैंक्स की बात करूंगा, तो बैंक्स को क्या करना पड़ता है ना कि आरबीआई जैसा बोला गया, कभी-कभी आरबीआई जैसा बोला है, आरबीआई बोला कि अच्छा इस तरीके से हमको फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करके दो, मैं देखना चाहता हूं कि आप ये क्राइटेरिया, उनके जो सर्टेन क्राइटेरियाज हैं, आप ये लोन कितना दे रहे हो, ये कितना दे रहे हो, तो आप मेरा framework फ्रेम, आप मेरे framework को फॉलो करके आप क्या करो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट हमको बना के दो। ठीक है, तो बैंक्स आरबीआई का framework यूज कर रही है किसके लिए, अपना आरबीआई को रिपोर्ट करने के लिए। तो वो होते हैं compliance framework. उसमें ये नहीं है जो आप अपने मन से आरबीआई को बता रहे हो अच्छा ये ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा नहीं हो सकता। आप बैंक्स हो तो आपको वही काम करना है जो कि आपको वही डिस्क्लोजर्स देने हैं, आपको वही रिक्वायरमेंट फॉलो करना है जो आपसे आरबीआई चाहता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब इसके वर्डिंग देख लेते हैं और आगे बढ़ते हैं और याद करने की कोशिश करते हैं। चलिए।
हाँ जी दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं अब नोट्स पे। अब हम लोग देखेंगे क्या जो Fair Presentation Framework क्या होता है, साथ ही साथ compliance framework क्या होता है। तो Fair Presentation Framework क्या है, तो Fair Presentation Framework वो framework है जो कि कंप्लायंस रिक्वायर करता है इसके framework से ही, यानी कि ये framework है जो अपना कंप्लायंस करने का रिक्वायरमेंट प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ ये दो एक्नॉलेजमेंट देता है। ये दो एक्नॉलेजमेंट क्या देता है, एक्नॉलेजमेंट का मतलब होता है स्वीकृति। आपको ये मतलब परमिशन दे रहा है कि आप ये काम कर सकते हो। पहला परमिशन क्या देता है कि आपको अगर फेयर अचीव करना है Fair Presentation, अगर मैनेजमेंट को लगता है कि हम अभी तक Fair Presentation प्राप्त नहीं किए हैं, तो वो क्या कर सकती है, वो, वो डिस्क्लोजर्स दे सकती है जो कि इसके फ्रेम, इस framework में, यानी कि इस ऑलरेडी जो framework बना बनाया हुआ है उसमें नहीं है, वो भी वो डिस्क्लोजर्स दे सकती है। साथ ही साथ वो क्या कर सकती है, रिक्वायरमेंट के, इसके रिक्वायरमेंट से डिपार्ट कर सकती है। तो Fair Presentation Framework जैसे कि मैंने बोला हुआ क्या है, इंड एस अपना Fair Presentation Framework है, हम लोग का A S Fair Presentation Framework है, शेड्यूल्ड थ्री वगैरह Fair Presentation Framework है। तो यही वो है जो हम लोग को क्या देते हैं, हम लोग को देते हैं दो परमिशन। एस हम लोग को परमिशन देता है, इंड एस परमिशन क्या देता है कि हम लोग इसके डिस्क्लोजर्स, वो सारे डिस्क्लोजर्स दे सकते हैं अगर हम लोगों को लगता है जो कि ऑलरेडी नहीं लिखा है। साथ ही साथ हम ये कहाँ पे लिखा है, इंड एस वन में भी लिखा है, साथ ही साथ एस वन में भी ये बात लिखा हुआ है। और हम लोग क्या कर सकते हैं, वो इसके रिक्वायरमेंट से भी डिपार्ट कर सकते हैं। जबकि compliance framework दिखे तो उसमें स्ट्रिक्टली लिखा है, compliance framework is used to refer a financial reporting framework that requires compliance of the framework. ये बोला कि आपको सिर्फ और सिर्फ इसके ही रिक्वायरमेंट से कंप्लाई करना है और ये किसी तरह की एक्नॉलेजमेंट नहीं देता है, जैसा कि Fair Presentation Framework के पॉइंट नंबर वन और टू में जो लिखा हुआ है, इस तरह के कोई रिक्वायरमेंट, कोई एक्नॉलेजमेंट यहाँ पे compliance framework में नहीं देता है। तो बैंक्स के साथ अक्सर ऐसा होता है कि बैंक्स में आरबीआई के तरीके से हम लोग को अगर बनाना है, क्या बनाना है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बैंक्स को अगर बनाना है आरबीआई के तरीके से, तो उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि आप वो सारे डिस्क्लोजर्स हो या इसके रिक्वायरमेंट से अलग हट के कुछ काम करो जो कि आरबीआई नहीं लिखा है, ऐसा आपको नहीं करना है। आपको सिर्फ और सिर्फ फॉलो करना है आरबीआई के वो रूल्स एंड रेगुलेशन के, जिसके तहत उसको बोला गया है कि आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट आरबीआई को बना के देना है। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग बात करेंगे क्या, सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि वर्ड्स जो Financial Reporting Framework की क्या हम लोग मीनिंग है, तो ये हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, लेकिन इसके वर्डिंग को सिर्फ देखना है। Financial Reporting Framework is a framework used by management to prepare financial statement. ठीक है, एप्लीकेबल Financial Reporting Framework. अब हम लोग के ये इसमें ये सारे पॉइंट्स देखने हैं कि वो कौन-कौन से क्राइटेरिया है, वो कौन-कौन से सर्टेन बेसिस है जिस पे मैनेजमेंट को लगता है कि उसको ये Fair Presentation Framework चुनना चाहिए, साथ ही साथ कंप्लायंस या फिर compliance framework चुनना चाहिए या Fair Presentation Framework चुनना चाहिए। तो उसके ये बेसिस हैं। तो पहला बेसिस क्या है, नेचर ऑफ द एंटिटी. जैसा नेचर होगा ऑर्गेनाइजेशन का, एंटिटी का, उस तरीके का आपको क्या चुनना है, framework चुनना है। अगर जिस आपका नेचर जिस टाइप का है उस हिसाब से, ठीक है। आपका ऑब्जेक्टिव भी मैटर करता है, यानी कि अगर आपका ऑब्जेक्टिव सिर्फ और सिर्फ किसके लिए बनाना है, आपको अगर सिर्फ ऑब्जेक्टिव है अपने शेयर होल्डर्स के लिए या फिर आपको डिबेंचर होल्डर्स के लिए बना के देना अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट। कभी-कभी क्या होता है, हम लोग किसी शेयर इशू कर रहे हैं उसके लिए अलग से बना के दे रहे हैं अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो वो ऑब्जेक्टिव भी हम लोगों का क्या मैटर करता है कोई भी एफआरएफ चुनने के लिए। साथ ही साथ जो लॉज एंड रिक्वायरमेंट्स है, अगर लॉज एंड रेगुलेशंस आपको बोलता है कि compliance framework चुनने के लिए, तो आप compliance framework चुनोगे, तब तो आप Fair Presentation चुन ही नहीं सकते हैं।
ठीक है, तो ज़्यादातर केसेस में क्या यूज होता है, तो ज़्यादातर केसेस में होता है फाइनेंशियल, ज़्यादातर केसेस में यूज होता है Fair Presentation Framework, और बहुत कम केसेस में यूज होता है क्या, compliance framework. तो सबसे इंपॉर्टेंट Fair Presentation Framework ही है। तो कौन-कौन से बेसिस हैं जिसके हिसाब से हम लोग क्या कर सकते हैं, चुनाव कर सकते हैं, तो नेसेसिटी होना चाहिए, साथ ही साथ आप ऑब्जेक्टिव को fulfil, objective of the financial statement होना चाहिए, और लॉज एंड रेगुलेशन के रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको क्या चुनना है, Financial Reporting Framework चुनना है। तो ठीक है दोस्तों, हम लोग यहीं पे अपना ये टॉपिक को, ये वीडियो को कंप्लीट करते हैं, और ठीक है, तब तक पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।